हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। तो चलें आज हम शुरू करेंगे आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number 11, that is dual nature of radiation and matter का एक छोटा सा topic, that is Hallwachs and Lenard observation. ठीक है, मतलब हॉलवॉक एंड लेनार्ड का बहुत ही मेजर कंट्रीब्यूशन था, है ना, photoelectric effect में। तो यहां पर हम बात करेंगे कि हॉलवॉक और लेनार्ड ने कुछ ऑब्जर्वेशन किया था, ठीक है, कुछ एक्सपेरिमेंट के बेसिस पर हम उसकी बात करेंगे। ठीक है, तो मेरी बात को सुनना ध्यान से। यहां पर देखो, जो लेनार्ड थे, ठीक है, उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया। तो लेनार्ड ने यह ऑब्जर्व किया कि अगर हम कोई दो मेटल प्लेट में अगर एक पोटेंशियल डिफरेंस हम मेंटेन करते हैं, ठीक है, मतलब एक प्लेट आपका पॉजिटिव और एक प्लेट आपका नेगेटिव, तो अगर हम किसी एमीटर प्लेट पर, जैसे यहां पर देखो, मैंने कहा कि ये आपका एक प्लेट है, ये एक प्लेट है, ठीक है, ये आपका यहां पर आपने पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन किया, this is negative positive negative positive, ठीक है। अब ये देखो, यहां पर आपने नेगेटिव इसको दिया, ये नेगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया, तो आपने दो प्लेट के बीच में, ठीक है, आपने दो प्लेट के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस यहां पर मेंटेन कर लिया, ठीक है, और इसको ग्लास ट्यूब में आपने इवैक्यूएट कर लिया, ठीक है, ग्लास ट्यूब में इसको आपने इंक्लोज कर लिया, ठीक है, ग्लास ट्यूब में यहां पर आपने इसको इंक्लोज कर लिया, ठीक है। अब यहां पर आपने एक विंडो डाली, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से यहां पर, ठीक है। लेनार्ड ने क्या ऑब्जर्व किया कि अगर हम किसी एमीटर प्लेट पर, और कौन से एमीटर प्लेट, जो नेगेटिव पोटेंशियल पे है, इसे कहते हैं एमीटर प्लेट, इसे कहते हैं एमीटर प्लेट, और ये होता है कलेक्टर होता है। अभी इसको और डिटेल में हम आगे बात करेंगे, है ना। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से। तो लेनार्ड ने यह ऑब्जर्व किया कि अगर कोई अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, है ना, इंसिडेंट होता है एमीटर प्लेट पर, ठीक है, तो वहां पर एक करंट फ्लो होगा, ठीक है कि नहीं है, ये उन्होंने ऑब्जर्व किया। आ रही है बात समझ में? मतलब अभी तक कहानी उसकी नहीं आई है कि यार जब मेटल प्लेट पर वो यूवी रेडिएशन फॉल होगा तो इलेक्ट्रॉन आएगा, ठीक है, अभी उसकी बात नहीं हुई है। इलेक्ट्रॉन तो आगे चल के डिस्कवरी हुई थी, उसके बाद पता चला था कि मेटल प्लेट पर जब यूवी रेडिएशन का फॉल होगा, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, उसकी वजह से करंट निकलेगा।
ठीक है, लेकिन अभी इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी नहीं हुई है, उसके पहले की बात कर रहा हूं मैं यहां पर। तो लेनार्ड ने यह ऑब्जर्व किया कि अगर हम किसी एमीटर प्लेट पर, ठीक है, मतलब नेगेटिवली चार्ज प्लेट पर अगर अल्ट्रावायलेट रेडिएशन का फॉल कराते हैं, ठीक है, और सर्किट अगर कंप्लीट है तो वहां पर करंट फ्लो होगा। मतलब यहां पर अगर हम माइक्रो एमीटर लगा दें, माइक्रो एमीटर लगा दें तो इसमें डिफ्लेक्शन देखने को मिला। Is it clear? ये लेनार्ड का ऑब्जर्वेशन था, है ना, ठीक है। मतलब अभी तक पता नहीं था कि क्यों वहां पर करंट फ्लो हुआ है, उनने बस ये देखा कि हां इस पे हमने कोई यूवी रेडिएशन का फॉल कराया हमने, ठीक है, यूवी रेडिएशन का फॉल कराया हमने इसके ऊपर, तो यहां पर इस एमीटर में डिफ्लेक्शन देखने को मिला, मतलब वहां पर करंट फ्लो हुआ है। Is it clear? ठीक है कि नहीं है? तो वही मैंने यहां पर ऑब्जर्वेशन लिखा है, देखो, Lenard observed that when ultraviolet radiation were allowed to fall on the emitter plate of an evacuated glass tube enclosing two electrodes, मतलब मेटल प्लेट्स, ये आपके दो मेटल प्लेट्स हैं कॉल्ड एज इलेक्ट्रोड्स, ठीक है, current flows in the circuit, है ना, तो वहां पर करंट फ्लो करेगा। ये लेनार्ड के ऑब्जर्वेशंस थे, ठीक है कि नहीं है। अब हम बात करते हैं कि Hallwachs ने क्या ऑब्जर्व किया था, ठीक है, मतलब क्या उन्होंने किया और वहां से क्या ऑब्जर्वेशन किया उन्होंने, हम उसकी बात करेंगे। तो पहले एक काम करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर Hallwachs की तरफ चलते हैं अपन। चलो अब देखो Hallwachs जी ने क्या ऑब्जर्व किया, तो मेरी बात को सुनना। Hallwachs ने क्या ऑब्जर्व किया, उन्होंने एक नेगेटिवली चार्ज जिंक प्लेट लिया, नेगेटिवली चार्ज जिंक प्लेट लिया। अब तुम जरा सोचो, नेगेटिवली चार्ज जिंक प्लेट का मतलब उसमें नेगेटिव एक्सेस में होगा, है कि नहीं? ठीक है। अब देखो, अब जब उन्होंने उस पे कोई अल्ट्रावायलेट रेडिएशन फॉल कराया, ठीक है कि नहीं है, तो मेरी बात को सुनना, नेगेटिवली चार्ज जिंक प्लेट के ऊपर जब उन्होंने कोई अल्ट्रावायलेट रेडिएशन फॉल कराया तो देखा कि नेगेटिव चार्ज रिड्यूस हो गया, मतलब जिंक प्लेट का जो नेगेटिव चार्ज है वो रिड्यूस हो गया। अब जरा सोचो, ये ऑब्जर्व किया उन्होंने, ठीक है, कि नेगेटिवली चार्ज प्लेट के ऊपर अगर हम रेडिएशन का फॉल कराया, ठीक है, तो उसका नेगेटिव चार्ज की वैल्यू कम हो गई, और नेगेटिव चार्ज की वैल्यू कम होने का मतलब उसने अपना नेगेटिव बाहर दिया होगा ना, है कि नहीं? देखो, अगर हम अभी तक क्या था, इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई नहीं थी, है कि नहीं, तो अभी तो बस ये देखा उन्होंने कि नेगेटिवली चार्ज आपका यहां पर मेरे पास जिंक प्लेट है, उस पर रेडिएशन का फॉल कराया है ना, और नेगेटिव चार्ज की वैल्यू कम हो गई है, और नेगेटिव चार्ज की वैल्यू कम होने का मतलब उसमें से नेगेटिव चार्ज बाहर निकला होगा, है कि नहीं? ये उनका पहला ऑब्जर्वेशन था। दूसरा उन्होंने क्या किया, फिर उन्होंने क्या किया, एक न्यूट्रल नेगेटिव, सॉरी, एक न्यूट्रल जिंक प्लेट लिया उन्होंने, न्यूट्रल जिंक प्लेट मतलब अनचार्ज जिंक प्लेट, ठीक है, उस पे उन्होंने रेडिएशन का फॉल कराया, ठीक है। तो क्या देखा कि वो आपका जो, जो आपका जिंक प्लेट है वो पॉजिटिवली चार्ज हो गया, है कि नहीं, वो पॉजिटिव चार्ज हो गया। तो क्यों हुआ पॉजिटिव चार्ज? क्योंकि वहां से नेगेटिव चार्ज एमिट हुआ होगा। अभी तक इलेक्ट्रॉन की जिक्र हुई नहीं है, ठीक है। तो जब उन्होंने अनचार्ज जिंक प्लेट लिया और उसके ऊपर रेडिएशन का फॉल कराया, ठीक है, तो देखा कि वो जिंक प्लेट क्या हो गया है, पॉजिटिव चार्ज हो गया है, है कि नहीं, जो ये शो कर रहा है कि उसने अपना नेगेटिव चार्ज एमिट किया होगा। अभी वो नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन है, अभी उसकी बात नहीं हुई थी, है कि नहीं। लेटर ऑन, मतलब इन द ईयर 1897 जब इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हो गई, तब जाकर के ये चीज कंक्लूड की गई कि कोई भी मेटल सरफेस के ऊपर अगर हम किसी रेडिएशन का फॉल कराते हैं ऑफ सुटेबल फ्रीक्वेंसी, ठीक है, तो वहां पर इलेक्ट्रॉन का एमिशन होता है, इसीलिए वो आपका जो प्लेट है वो पॉजिटिव चार्ज हो जाता है। आ रही है बात समझ में आपको यहां पर, ठीक है नहीं? ये चीज है। तो ये Hallwachs के ऑब्जर्वेशंस थे, ठीक है। तो यहां देखो लिखा है मैंने, Hallwachs observe that when negatively charged plate, zinc plate, exposed to ultraviolet radiation, then negative charge reduces. Negative charge की वैल्यू रिड्यूस हो रही है, है कि नहीं? That means उसने अपना नेगेटिव दे दिया होगा, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं कि मान लो कि माइनस टेन कूलम था उसका नेगेटिव चार्ज, ठीक है, और यूवी रेडिएशन फॉल होने से अब हो गया आपका मान लो कि माइनस फाइव कूलम हो गया, मतलब उसने अपना माइनस फाइव कूलम बाहर एमिट किया होगा, ठीक है। तो नेगेटिवली चार्ज बॉडी का नेगेटिव चार्ज कम होने का मतलब उसने नेगेटिव चार्ज दिया होगा, है कि नहीं? ये कहानी है। फिर देखो, when uncharged zinc plate exposed to UV radiation then it become positively charged, ठीक है। तो अनचार्ज, ये तो बहुत इजी है, अनचार्ज है, ठीक है। फिर यूवी रेडिएशन फॉल होने पर क्या दिया, क्या हो गया वो पॉजिटिवली चार्ज, मतलब उसने नेगेटिव चार्ज एमिट किया होगा, ठीक है। From that it is concluded that negative charge particles emitted by the plate, है कि नहीं? ठीक है। फिर उसके बाद मैंने लिखा यहां पर, after the discovery of electrons in 1897, है ना, it is concluded that incident light causes electrons to be emitted from the emitter plate. मतलब फिर बाद में जाकर के जब इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी हुई ना, उसके बाद ये मालूम चला कि हां, कोई भी मेटल प्लेट के ऊपर अगर यूवी रेडिएशन फॉल होता है ऑफ सुटेबल फ्रीक्वेंसी, ठीक है, तो वहां पर इलेक्ट्रॉन्स का इजेक्शन होता है।
है कि नहीं? क्लियर है कहानी? ये चीज है। तो ये था आपका लीनार्ड एंड Hallwachs ऑब्जर्वेशन, ठीक है कि नहीं है? चलो, तो यहां पर अपना ये जो ऑब्जर्वेशन है, ये जो टॉपिक है, ये खत्म होता है। अब जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा ना, वहां पर हम डिटेल में बात करेंगे अबाउट photoelectric effect. मतलब इन्हीं लोगों के ऑब्जर्वेशन के बेसिस पर, ठीक है, आपके हो गए हेनरिच हर्ट्ज, ठीक है, लीनार्ड, Hallwachs, ये लोग जो हैं इन्हीं के ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पर है ना आया आपका एक टॉपिक photoelectric effect, ठीक है, वो हम देखेंगे in the next topic which is very important for your exam point of view, ठीक है। तो बस ऐसी वीडियो को देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल magnet brains dot com पे जाएं या फिर जो Magnet Brains का यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं, वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्सेस मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको ना, आपने एक दो टॉपिक देख लिया तो फिर कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है, ठीक है। तो बस अंत में यही कहूंगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक जरूर करें और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फायदा मिल पाए। Thank you.